हेलो डियर स्टूडेंट्स, आइए इस ट्यूटोरियल में हम टर्म्स ऑफ credit को स्टडी करते हैं। अ, मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ कि जब भी आप किसी को लोन देते हो या कोई चीज़ credit पर देते हो या मतलब कुछ भी आपसे कोई बोरो करता है, तो क्या दिमाग में बात रहती है आपके जब आप किसी को कोई चीज़ देते हो? मतलब you are the lender and someone is the borrower. तो पहली बात तो ये कि आप उसको जानते हो, नॉर्मली तो यही होता है। और जो सबसे बड़ा प्रश्न आपके दिमाग में रहेगा वो ये है कि क्या जो मैं लेंड कर रहा हूँ, चाहे वो गुड्स हो, चाहे वो सर्विसेज हो, चाहे वो money हो, ये वापस कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा? Will the borrower be able to return the money that I am giving him और हर? तो पहला क्वेश्चन तो दिमाग में यही रहेगा, मतलब कि जो बोरोवर है उसकी हैसियत क्या है। दूसरा क्वेश्चन आपके दिमाग में ये रहेगा कि वो कब तक वापस करेगा। आप बताओगे ना भैया ले तो रहे हो लेकिन तब तक वापस कर देना, तब तक इसका पैसा दे देना। और तीसरा ये कि जो पैसा आप बोरोवर को दे रहे हो उससे क्या कुछ आप इंटरेस्ट चार्ज करोगे उस पर, कि भाई मैं पाँच परसेंट पे, छः परसेंट पे, बारह परसेंट पे, तेरह परसेंट पे ही मैं पैसा दे रहा हूँ और इस पर मैं चार्ज करूँगा। अगर जहाँ तक money की बात हो, money देने की बात हो, कोई money बोरो करना चाहता है तो। तो ये जो चीज़ें आपके दिमाग में घूम रही हैं ना, यही बेसिस बनती हैं जब आप किसी को लोन देते हो तो। और यही बेसिस को हम टर्म्स ऑफ credit कह सकते हैं, जिसमें से जो सबसे पहला प्रश्न था कि क्या ये लोन वापस कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, क्या जो credit हम सप्लाई कर रहे हैं इसको ये इसको वापस कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। तो उसमें एक चीज़ शामिल होती है कि उसके पास एसेट्स कितने हैं। एसेट्स का मतलब क्या होता है कि अगर कहीं गवर्नमेंट जॉब में है, क्या उसकी सैलरी रेगुलर बनती है, या उसके पास जो भी चल अचल संपत्तियां हैं, घर है, ज़मीन है, गाड़ी है, बैंक बैलेंस है, उस सब पे हमारी नज़र रहती है कि हाँ भाई ये ले तो रहा है लेकिन इसके पास इतना कुछ है कि दे देगा। उसी के आधार पे कितनी बड़ी credit सप्लाई करनी है, ये क्वेश्चंस के आंसर्स हमारे दिमाग में आते हैं और हम दे देते हैं। तो आइए देखते हैं terms of credit में बुक में क्या लिखा है। इसमें लिखा है कि कोई भी लोन हम देते हैं तो उसे हम लोन एग्रीमेंट ही कहेंगे। आखिर हम कुछ बात करके ही लोन देते हैं और उस लोन एग्रीमेंट में इंटरेस्ट रेट शामिल होता है जिसे बोरोवर्स को देना ही देना है। मतलब every loan agreement specifies an interest rate which the borrower must pay to the lender. मतलब लेंडर है, बोरोवर है, बोरोवर जब पैसा वापस करेगा तो इसमें इंटरेस्ट मिलाकर जोड़कर देगा, तभी तो लेंडर की इनकम होगी। With the repayment of the principal. तो आपने पढ़ा होगा मैथमेटिक्स में कि जो लोन दिया जाता है, जितना उधार दिया जाता है, कोई किसी को पैसा देता है तो उसका प्रिंसिपल अमाउंट होता है, और जो उसमें एक्स्ट्रा मिला के दिया जाता है उसे हम इंटरेस्ट कहते हैं, सिंपल इंटरेस्ट। हालांकि आपने कंपाउंड इंटरेस्ट भी पढ़ा होगा जो कि बैंक्स यूज करते हैं। और रीपेमेंट ऑफ लोन में ऑलरेडी आपको समझा चुका हूँ कि जो आपने पैसा उधार लिया है उसे वापस जब आप देते हो तो उसे रीपेमेंट ऑफ लोन कहा जाता है, repayment of the principal amount कहा जाता है। तो इन एडिशन इसके अतिरिक्त लेंडर्स में डिमांड कोलेट्रल, जो लेंडर है वो कोलेट्रल की डिमांड कर सकता है, जिसे आम बोलचाल की भाषा में सिक्योरिटी कहते हैं। भाई किस आधार पर हम आपको लोन दें? अगर आप लोन ना चुका पाए तो क्या करेंगे? क्या हम अपना माथा पकड़ के बैठेंगे, रोएंगे? नहीं, लेंडर हमेशा बोरोवर की हैसियत पे ध्यान रखता है कि अगर बोरोवर ना दे पाया तो मैं इस तरह से इससे वसूल लूँगा। तो लेंडर अगर बोरोवर को पैसा उधार दे रहा है तो उससे कह सकता है भैया मेरे पास कुछ रख दो इसके बदले में, जब चुकाओगे तो मैं दे दूंगा। तो वो चीज़ जो वो रखवा रहा है गिरवी, उसी को हम सिक्योरिटी कह सकते हैं। तो यहाँ दिया है कि कोलेट्रल इज एन एसेट, मतलब संपत्ति है, संपत्ति चल भी होती है अचल भी होती है। अगर आपका बैंक बैलेंस है, अगर आपकी ज़मीन है, जायदाद है, जैसे कि यहाँ लिखा गया है लैंड है, बिल्डिंग है, व्हीकल है, लाइव स्टॉक, मतलब आपके पास पशु भी तो होंगे कि भाई मैंने आपको दो हज़ार रुपये उधार दिया और अब आप नहीं चुका पा रहे हो तो आपके घर में जो भैंस बंधी है जो चार चार किलो सुबह शाम दूध देती है, मैं इसे उठा ले जाऊँगा, खोल ले जाऊँगा, जब पैसा चुका देना तो वापस ले जाना भैंस। तो एक मैंने एग्जाम्पल दिया। तो लाइव स्टॉक्स और डिपॉजिट्स विद द बैंक, जिन्हें डिमांड डिपॉजिट कहते हैं, तो वो सब कोलेट्रल का काम कर सकते हैं। तो ये जो कोलेट्रल होता है ना, ये सबसे पहले आदमी ध्यान में रखता है। तो uses this as a guarantee, इसे गारंटी के तौर पे लेता है कौन? लेंडर। तो बोरोवर जब लेंडर से उधार लेगा तो इसे गारंटी के तौर पे कि भाई मेरे पास इतना कुछ है और जब तक लोन नहीं रिपे हो जाएगा मैं ये आपके पास छोड़ता हूँ या मैं आपके पास इसे गिरवी रखता हूँ। कुछ लोग जेवरात ले जाकर रख देते हैं, सोने का हार ले जाकर रख दिया, भैया मुझे पाँच हज़ार रुपये दे दो, जब वापस दे दूंगा तो मुझे हार वापस कर देना। अगर वो नहीं पे कर पाता है, रिपे कर पाता है, तो वो हार तो ज्वेलरी वाले का हो गया। एक प्रकार से देखा जाए तो लेंडर्स जो है ना, उस सिचुएशन को एक्सप्लॉइट भी कर लेते हैं। तो कोलेट्रल सिक्योरिटी है जिसे लेंडर एक गारंटी के तौर पे यूज़ करता है कि अगर बोरोवर पे नहीं कर पाएगा, लोन रिपे नहीं कर पाएगा, तो ही विल यूज़ दिस और she will use this collateral और security to recover the loan amount. If the borrower fails to repay, अगर बोरोवर यानी उधार लेने वाला रिपे नहीं कर पाता है लोन को, the lender has a right to sell, तो लेंडर के पास अधिकार होता है कि उसे बेच सकता है उस असेट को, उस कोलेट्रल को, अपने पेमेंट को प्राप्त करने के लिए जो उसने उसको दिया था। तो property such as land titles हैं, डिपॉजिट्स विद द बैंक हैं, लाइव स्टॉक है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं कोलेट्रल के। तो कोलेट्रल के एग्जाम्पल भी आपको मिल गए। हालांकि जो डिपॉजिट विद द बैंक होते हैं, इन्हें कोई जो informal sources of loan providers हैं वो तो नहीं यूज़ करेंगे, क्योंकि आगे चल के हम देखेंगे कि लोन कौन-कौन प्रोवाइड करते हैं, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल सोर्सेज। तो मेरे ख्याल से आपको कोलेट्रल क्लियर हो गया होगा। और हाँ भैया, हमारे Notes-Series Videos भी देख लिया करिए ना, अगर आपको नोट्स चाहिए इनके। इंटरनेट पे आप यहाँ वहाँ घूमते हो, ढूंढते रहते हो, हमने भी बनाए हुए हैं नोट्स आपके लिए। ओके, यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। अ लोन, हाउस लोन। अब जैसे इसमें मेघा है, वो पाँच लाख रुपए लोन पे लेती है अपना घर खरीदने के लिए। हाउस लोन होते हैं, इनको हाउस लोन कहा जाता है। और उस पर जो इंटरेस्ट चार्ज किया गया है वो बारह परसेंट ऐसे ही आसपास चार्ज होता है। अलग-अलग चार्ज होते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग रहते हैं लोन अमाउंट पे, अलग-अलग लोन, जैसे लोन, जैसे एजुकेशनल लोन पे कम होगा। और ये होता है कि भाई दस साल में पे कर देना, ये सारी कंडीशंस हैं, और भी मंथली इंस्टॉलमेंट में, किस्तों में, कि अगर आपने पाँच लाख रुपया लिया है, है और बारह परसेंट इंटरेस्ट है, तो आप बहुत आसानी से अगर ये सिंपल इंटरेस्ट पे है तो आप P into R into T upon hundred से आप इंटरेस्ट निकाल सकते हैं, बाद में अमाउंट में जोड़ के पता कर सकते हैं कि टोटल अमाउंट वो कितना देगा और इंस्टॉलमेंट इसकी दस से डिवाइड कर दोगे तो कितनी बनेगी। तो मेरे हिसाब से छः लाख पड़ेगा लगभग। तो पाँच लाख उसने उधार लिया है और वो जिससे उधार लिया उसने बैंक से लिया है, तो बैंक वो छः लाख रुपए देगी, दस साल में देगी और महीना महीना करके देगी, तो हर महीने इसकी जो किस्त बनेगी वो पाँच हज़ार रुपये बनेगी। क्यों? क्योंकि उसे दस साल में पे करना है तो साठ हज़ार रुपये हर महीना देना पड़ेगा, ओ सॉरी हर साल देना पड़ेगा, जो कि अगर हम इसे बारह से डिवाइड करते हैं तो ये पाँच हज़ार, तो उसकी जो इंस्टॉलमेंट बनेगी five thousand. Every month she will deposit five thousand with the bank and दस साल में पूरा और उसका घर भी हो जाएगा। लेकिन इसमें अभी कोलेट्रल भी हमें देखना है, बैंक ऐसी थोड़ी दे देगा राह चलते किसी भी व्यक्ति को। बैंक तभी लोन देता है जब उसके पास पता हो जाता है कि उनके फील्ड मैनेजर्स होते हैं, वो जाके देखते हैं कि जो लोन मांगने आया है वो कोलेट्रल के रूप में जो चीज़ें बता रहा है वो उसके पास है कि नहीं। Anyway, Megha had to submit to the bank documents showing her employment records. तो मेघा जो है वो बैंक में डॉक्यूमेंट्स जमा करती है जिसमें उसके एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड्स होते हैं कि भाई देखो मैं तो काम करती हूँ, मैं तो सैलरी वाली हूँ, and salary before the bank, अपनी सैलरी भी शो करती है ना, सैलरी वाउचर शो करती होगी, स्टेटमेंट शो करती होगी, और उसके बाद वो कहती है कि मैं लोन वापस कर दूंगी। The bank retained as collateral, bank क्या करता है, कोलेट्रल के रूप में उसके पेपर्स रख लेता है नए घर के, मतलब जो नया घर वो खरीद रही है तो घर के जो ओनर के जो कागजात होते हैं वो बैंक जमा करा लेता है कि भाई जब आप घर आपका हो जाएगा, जब आप सब कुछ चुका दोगी तो हम आपको कागज़ दे देंगे। इसी प्रकार से गाड़ियाँ वगैरह जब फाइनेंस कराते हो तो वही डॉक्यूमेंट्स रख लिए जाते हैं, बाद में दिए जाते हैं। तो which will be return to Megha only when she repays the entire loan with interest. जब पूरा लोन वो चुका देगी छः लाख कुल दस साल में तो मिल जाएगा, और हाँ अगर नहीं कर पाती है तो जितना बचा रह जाएगा उस घर को बेचकर उसको नीलाम करके वो लोग रिकवर कर लेंगे। देखिए यहाँ पे एक टेबल भरने के लिए दिया गया कि लोन अमाउंट कितना है, तो भैया वो तो पाँच लाख है, और ड्यूरेशन ऑफ लोन जी हाँ दस साल है। डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड, तो उसकी जो एम्प्लॉयमेंट प्लस सैलरी जो रिकॉर्ड्स होते हैं, इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट, और ये पर एनम है। मोड ऑफ रिपेमेंट इंस्टॉलमेंट में पे होगा, जो कि दस साल में पे करना है और एक साल में बारह महीने होते हैं, तो कुल मिला के एक सौ बीस इंस्टॉलमेंट्स बनेगी पाँच पाँच हज़ार रुपये की। और कोलेट्रल के रूप में जो न्यू हाउस के जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं, कागजात होते हैं, पेपर्स होते हैं, उन्हें वो रख लेता है बैंक। देखिए कितनी प्रक्रियाएं पूरी करनी पड़ती हैं। ओहो, तो यहाँ दिया गया है कि जो इंटरेस्ट रेट है कितना इंटरेस्ट चार्ज करेंगे, कोलेट्रल आपका क्या रहेगा हमारे पास, और जो डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म वॉर्म फिल करना पड़ता है ना, बहुत कुछ सिग्नेचर वगैरह करने पड़ते हैं, हो सकता है विटनेस लगे, गारंटर लगे, और जो मोड ऑफ रीपेमेंट है कि भाई आप रोल लोन कैसे पे करोगे, together comprise what is called terms of credit, इन्हें ही terms of credit कहा जाता है। The terms of credit vary, vary मतलब बदला हुआ, सेम नहीं, सब्सटेंशियली काफ़ी हद तक from one credit arrangement to another. देखिए इसे credit अरेंजमेंट कहा गया है क्योंकि अरेंजमेंट इसलिए कहा गया है कि इसमें बहुत सी बातें शामिल होती हैं, तो एक व्यवस्था बनती है तब जाके आपको लोन वो दिया जाता है। लोन और credit में इतना फ़र्क होता है कि लोन आपको इकट्ठा दिया जा सकता है, पाँच लाख का है तो इकट्ठा आपको प्रोवाइड कर दिया गया। credit में क्या होता है कि जो आपका स्वीकृत हुआ है, credit स्वीकृत हुई है आपकी, उसमें से आप समय समय पे उसमें से निकाल के आप और वो समय समय पे आपको दिया भी जा सकता है, इकट्ठा ना दिया जाए, ऐसा भी हो सकता है। इस स्थिति में तो कोलेट्रल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो किस चीज़ के लिए आप credit ले रहे हो, किस चीज़ के लिए लोन ले रहे हो, तो उसी के आधार पे, किस चीज़ के लिए ऋण ले रहे हो तो उसी के आधार पे अलग अलग credit अरेंजमेंट्स होते हैं। जैसे आप कार लोन ले रहे हो, हाँ एजुकेशनल लोन है तो वो थोड़ा कम रखेंगे। एग्रीकल्चरल credit है जो गांव देहात में रूरल एरिया में सप्लाई की जा रही है तो कम होगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो इसलिए यहाँ पे वेरी करते हैं credit arrangement, they may vary depending on the nature of the lender. उसके अलावा जो उधार दे रहा है उसके नेचर पे भी डिपेंड करता है और बोरोवर, तो लेंडर कौन है, बोरोवर कौन है, इस पर भी डिपेंड करेगा। The next section will provide examples of the varying terms of credit in different credit arrangements. तो अगले सेक्शन में हम जो अलग-अलग डिफरेंट credit सिचुएशंस हैं उनको हम स्टडी करेंगे, मतलब credit जहाँ पे दिया जाता है तो उनकी क्या डिफरेंट टर्म्स ऑफ कंडीशंस हो सकती हैं और कौन लेंडर है, क्योंकि हमने देखा ना नेचर नेचर ऑफ लेंडर, तो बैंक है कि कोई व्यक्ति है जो credit दे रहा है, सप्लाई कर रहा है, तो वो सब अगले सेक्शन में देखना है, तो उसे हम अगले ट्यूटोरियल में ही लेंगे। अब जैसे इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि why do lenders ask for collateral lending, अरे as a guarantee against their loan, कि अगर वो लोन रिपेमेंट नहीं हो पाएगा तो वो उस कोलेट्रल को यूज़ करेंगे, उसे बेच कर they will recover their loan. दूसरा क्वेश्चन ये है कि बहुत गरीब है हमारे यहाँ देश में, तो क्या उनकी कैपेसिटी टू बोरो पर फ़र्क पड़ता है? अरे भाई जितना गरीब होगा उसकी कैपेसिटी उतनी कम ही होगी। यहाँ फिल इन द ब्लैंक है कि जब लोन लेने जाता है कोई व्यक्ति, यानी जो बोरोवर है, वो ईजी terms of credit पे उसका ध्यान रहता है। इसका मतलब यह है कि उसका लो इंटरेस्ट रेट पे उसे लोन दिया जाए और लोन रिपेमेंट की जो कंडीशंस हैं वो बहुत ही ईजी होनी चाहिए, आसानी से लोन रीपे हो सके, कि पता चला आज दिया और कहा सुबह वापस कर देना, अरे ऐसे नहीं। और कोलेट्रल भी वो चाहेगा कि ना ही लिया जाए, और लिया जाए तो बहुत लेस कोलेट्रल लिया जाए, डॉक्यूमेंटेशन रिक्वायरमेंट्स कम हो। तो वैरायटी ऑफ credit अरेंजमेंट्स अगले ट्यूटोरियल में। Thank you for watching the video tutorial.